हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका educator Kamlaksh Jha. Seventh of November 2020 का Current Affairs का ये लेक्चर आप लोग देख रहे हैं। गाइस, आपकी टॉपिक से रिलेटेड एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करने के लिए यहां पर टॉपिक्स को स्टैटिक पोर्शन यानी कि जनरल स्टडीज के साथ लिंक करते हुए कवर करवाया जाता है, जिससे कि आपकी कॉम्प्रिहेंसिव Prepration जो है वो civil services एग्जामिनेशन के अकॉर्डिंग होती है। तो अगर आप civil services की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए मैंडेटरी है इस पूरे लेक्चर को एंड तक देखना। यहां पर सभी सोर्सेज से news को हम लोग कवर करते हैं, इवन, इवन काफी सारी मैगजीन जैसे कि EPW, down to earth के भी आर्टिकल्स को कवर किया जाता है, राइट। एंड प्रीलिम्स और मेंस दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से यहां पर news को कवर करते हैं। इंग्लिश हिंदी दोनों में news यहां पर कवर की जाती है। एंड गाइस, जिस प्रकार से civil services में हम लोग को जीएस पेपर 1, 2, 3, 4 देखने को मिलता है, तो यहां पर उसी के अकॉर्डिंग हम लोग news को भी कवर करते हैं। तो आप देख सकते हैं पेपर 1, पेपर 2 और पेपर 3 के ये कुछ टॉपिक्स हैं जो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। एंड गाइस, लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को बताना चाहता हूं कि अगर आपको गारंटीड सिलेक्शन चाहिए एग्जामिनेशन में, तो ये जो लेक्चर्स मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूं, इन लेक्चर्स को आपको रेगुलरली देखना है और जितने भी इंस्ट्रक्शंस मैं लेक्चर के दौरान आपको प्रोवाइड कराता हूं उसको आपको रिलीजियसली, रेगुलरली और ईमानदारी से फॉलो करना है हर एक चीज को, तभी जाकर गारंटीड सिलेक्शन आपको मिलेगा। एंड गाइस, गारंटीड सिलेक्शन की जो बात है, मैं ये ऐसी दूसरों की तरह हवाबाजी में नहीं करता हूं। इसके बाकायदा मैं आपको प्रूफ भी प्रोवाइड कराता हूं अपने स्टूडेंट्स को। आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन पर आपको वीडियो मिल जाएंगे, उन वीडियोस को देखकर आप प्रूफ जो है वो देख सकते हैं कि जो भी टॉपिक्स मैं आपके रेगुलरली कवर कराता हूं, आप खुद देख सकते हैं कि उन टॉपिक्स में से डायरेक्टली क्वेश्चंस बनते हैं एग्जामिनेशन के अंदर। And secondly guys, I highly recommend you कि आप मंथली पीडीएफ पेड पैकेज को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि अगर आप इस पेड पैकेज को ज्वाइन करेंगे तभी जाकर इन लेक्चर्स का पूरा लाभ आपको मिलेगा। एंड इस पेड पैकेज की फीस भी काफी नॉमिनल है, Minimum hundred rupees per month. पूरे महीने का जो चार्ज है, जो फीस है, वो सिर्फ 100 रुपए है। एंड लाभ कैसे मिलेगा आपको, तो वो मैं आपको समझाता हूं। तो देखिए गाइज, आपको सिर्फ रेगुलर बेसिस पर जो मैं लेक्चर्स प्रोवाइड करा रहा हूं, सिर्फ उनको देखना है। आपका पूरा कंसंट्रेशन लेक्चर को देखने के ऊपर होना चाहिए। आपको अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है हैंड रिटन नोट्स बनाने में, क्योंकि अगर आप हैंड रिटन नोट्स बनाओगे तो उसमें आपका काफी सारा टाइम जो है वो चला जाएगा। और Current Affairs एक ऐसी चीज है जो कि रेगुलर बेसिस पर आती है, राइट। तो आपका रेगुलर बेसिस पर एक तो नोट्स बनाने का टाइम बच जाता है, आप उस टाइम को यूटिलाइज कर सकते हैं जनरल स्टडीज के टॉपिक्स पढ़ने में, मैं जो टास्क देता हूं वो करने में, मैं जो होमवर्क देता हूं वो करने में। इसके अलावा ऑप्शनल की आप तैयारी कर सकते हैं, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस आप कर सकते हैं, उस, वो भी मैं आपको प्रोवाइड कराता हूं लास्ट में कि एक क्वेश्चन देता हूं आपको रेगुलरली। तो सबसे पहला पॉइंट तो आपका टाइम यहां पर बचता है, राइट। और दूसरी चीज, आपके पास ready to read material available रहता है। अब देखो, आपको सुबह लेक्चर देखना होता है, रात में आपको सोने से पहले मैं लेक्चर्स के नोट्स आप तक प्रोवाइड करा देता हूं। तो आप सोने से पहले लेक्चर्स के ये नोट्स पढ़ते हैं तो आपका क्या हुआ, पहली बार रिवीजन हो गया, फर्स्ट टाइम रिवीजन हो गया।
इसके अलावा मैं आपको हर संडे को एक कंपाइलेशन देता हूं। पिछले हफ्ते में जितनी भी news आती हैं, जितनी भी news कवर्ड रहती है, जितने भी लेक्चर्स आप देखते हो, उसका एक सिंगल कंपाइलेशन आपको मिलता है, यानी कि एक ही पीडीएफ में पूरे हफ्ते की news कवर्ड रहती है। तो आपको दूसरी बार मैं पुश करता हूं कि रिवाइज करो, तो यह हो गया आपका दूसरा रिवीजन। और ऐसे ही मैं आपको मंथली मैगजीन प्रोवाइड कराता हूं जिसमें कि आप तीसरी बार जो है वो रिवीजन करते हैं, राइट। तो अगर आपने एक टॉपिक को तीन बार रिवाइज कर लिया तो मेंस में बैठने से आपको कोई नहीं रोक सकता है। एंड मुझसे बेहतर आप खुद ही जानते हैं कि रिवीजन कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इस एग्जामिनेशन में, राइट। इसके अलावा इतना ही नहीं मिलता आपको इस पेड पैकेज में, मैं आपको मंथ के एंड में minimum 150 questions civil services examination के पैटर्न के ऊपर बेस प्रोवाइड कराता हूं। ये वो क्वेश्चंस होते हैं जो आपने पूरे महीने तक, यानी ये क्वेश्चन उन टॉपिक से बनते हैं जो आपने पूरे महीने तक कवर किए हैं, पढ़े हैं, राइट, जो मैंने आपको पढ़ाए हैं, राइट। तो इससे क्या होता है, आपकी एक बेहतरीन प्रैक्टिस हो जाती है जिससे कि आपके सिलेक्शन को कोई नहीं रोक सकता, राइट। तो इस तरीके की स्ट्रेटजी और इस तरीके की प्रैक्टिस जो है वो मैं आपको इस पेड पैकेज में कराता हूं, जिसकी fees minimum hundred rupees per month की है। आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन पर चेक कर सकते हैं कि कैसे आपको इस पेड कोर्स को जो है वो ज्वाइन करना है। एंड गाइज आप पहले लेक्चर देखिएगा, अगर आप नए आए हैं तो पहले लेक्चर देख लीजिए। अगर मैं जो आपको समझा रहा हूं वो अगर आपको समझ में आ रहा है अच्छे से, आपकी अंडरस्टैंडिंग बिल्डअप हो रही है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन पे भी जरूर हिट कीजिएगा। और सेम नाम से टेलीग्राम पर भी एक चैनल है जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। एंड अगर आप फेसबुक पर हैं तो आप मेरे नाम Kamlaksh jha को सर्च करके मुझे ऐड भी कर सकते हैं। गाइस बताया जा रहा है कि हाल ही में आसाम के अंदर एक म्यूजियम का प्रपोजल रखा गया है, मियां म्यूजियम इसका नाम है। मियां म्यूजियम के अंदर जो लोग चार चपोरीज में रहते हैं उनके कल्चर, ट्रेडिशन, हेरिटेज के बारे में दिखाया जाएगा। अब इसी चीज ने एक कंट्रोवर्सी क्रिएट कर दी है आसाम के अंदर। ये कंट्रोवर्सी क्या है तो इसको समझते हैं डिटेल में, but before that examination point of view से दो चीजें स्पेशली आपको पता होनी चाहिए कि मियास कौन है और चार चपोरी कहां पर है। तो मियां की अगर हम लोग सबसे पहले बात करें तो जैसे ही मियां टर्म आप सुनो आपके दिमाग में आना चाहिए ये एक कम्युनिटी है, मुस्लिम कम्युनिटी है, जो कि ईस्ट बंगाल, जो कि आज की डेट में हम लोग जिस क्षेत्र को बांग्लादेश बोलते हैं ना, वो पहले ईस्ट बंगाल के नाम से जाना जाता था। तो ईस्ट बंगाल से ये आसाम में आए थे माइग्रेंट मुस्लिम्स, राइट। और ये जो टर्म जो मियां इनके लिए उपयोग में लिया जाता है ना, ये अपमानजनक टर्म है, राइट। एक डेरोगेटरी टर्म के तौर पर ये हम लोग को देखने को मिलता है मियां इनके लिए। और चार चपोरी की बात करें तो चार बेसिकली एक फ्लोटिंग आइलैंड हम लोग को देखने को मिलता है, फ्लोटिंग आइलैंड। अब आप मुझे बताएंगे कि आसाम के अंदर जो फ्लोटिंग आइलैंड्स हम लोग को देखने को मिलते हैं वो किस नदी के ऊपर हम लोग को देखने को मिलते हैं। तो इसका आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा कि आसाम में जो फ्लोटिंग आइलैंड है वो किस नदी के ऊपर बने हुए हैं। तो वैसे ही एक फ्लोटिंग आइलैंड चार हम लोग को देखने को मिलता है। और चपोरी की बात करें, चपोरी एक ऐसा एरिया है जहां पर अक्सर बाढ़ आती है, तो फ्लड प्रोन रिवर बैंक ये हम लोग को देखने को मिलता है। और चार में रहने वाले 80% लोग बिलो पॉवर्टी लाइन के हम लोग को नजर आते हैं। Even United Nation Development Programme आसाम ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट जो 2014 में आई थी उसने बताया था, उस रिपोर्ट के अंदर मेंशन था कि चार जो क्षेत्र है वहां पर जो लोग रह रहे हैं वो कम्युनिकेशन डेफिसिट फेस करते हैं, यानी कि मतलब कम्युनिकेशन का भी उनके पास एक बेटर जरिया नहीं है, यानी कि सही तरीके से वो कम्युनिकेट भी नहीं करते हैं, right. Lack of adequate schooling facility, वहां पर स्कूल्स वगैरह बच्चों के लिए अवेलेबल नहीं है, राइट। प्राइमरी के आगे के स्कूल्स वहां पर नहीं देखने को मिलते हैं। गर्ल चाइल्ड मैरिज आज भी वहां पर एग्जिस्ट करती है और वहां पर बहुत ज्यादा गरीबी और बहुत ज्यादा इलिटरेसी हम लोग को देखने को मिलती है। तो ये कुछ चीजें हैं इस चार एरिया से एसोसिएटेड। तो आप लोग को दो चीज तो बिल्कुल अच्छे से क्लियर होनी चाहिए कि मियास कौन होते हैं और चार एरिया जो है वो किससे एसोसिएटेड होती है। ये दोनों चीज अपन ने देखी। अभी जो ये मियां म्यूजियम बन रहा है उसके पीछे की कंट्रोवर्सी क्या है, तो देखो आप लोग ऑलरेडी जानते हो कि कुछ समय पहले आसाम के अंदर हम लोग को एनआरसी नेशनल रजिस्टर्ड सिटीजन हम लोग को देखने को मिला था, जिसके तहत जो भी लोग हैं जो आसाम के अंदर इलीगल तरीके से रह रहे हैं, जो बांग्लादेश से आए हुए हैं यहाँ पर, तो उनको आइडेंटिफाई करके उनको दोबारा से डिपोर्ट किया जा रहा है। और ये इसलिए हो रहा है क्योंकि आसाम की जो कम्युनिटी है, जो वहां की मूल निवासी जो हम लोग को आसाम के देखने को मिलते हैं, तो इन कम्युनिटीज के आने के कारण आसाम के जो ट्रेडिशंस हैं, कल्चर्स हैं, उनको नुकसान पहुंच रहा है। तो यहाँ पर वही कंट्रोवर्सी इस प्रकार की नजर आ रही है, देखने को मिल रही है कि वहां की जो नेटिव लोग हैं, जो मूल निवासी आसाम के हैं, तो वो इस चीज को पसंद नहीं कर रहे हैं, राइट। और हालांकि वो वैसे ही ऑलरेडी पहले से मियास को अपोज करते थे और अगेन ये म्यूजियम का जो प्रपोजल रखा गया है तो इसको भी ये क्रिटिसाइज कर रहे हैं और इसी चीज को लेकर ये कंट्रोवर्सी हम लोग को देखने को मिल रही है। तो सिंपल सी चीज बस ये आपको याद रखनी है, यहाँ पर दो चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, मियास के बारे में डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है और दूसरा मैंने आपको बताया चार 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 चपोरी के बारे में आपसे पूछा जा सकता है। क्लियर है यहां तक बात है? अब बात करें Luhri hydropower project की, तो देखिए डायरेक्टली आपको पता होना चाहिए कि ये Luhri hydropower project जो है वो कहां पर लोकेटेड है, शिमला कुल्लू डिस्ट्रिक्ट। तो ये चीज आप लोग को पता होनी चाहिए, ठीक है। और ये कहां पर है, सतलज नदी हम लोग को हिमाचल प्रदेश के अंदर देखने को मिल रही है, उस पर यह कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है Luhri hydropower project. अब ये टॉपिक news में इसलिए क्योंकि CCEA cabinet committee on economic affairs, इन्होंने अप्रूवल दे दी है 1810 करोड़ रुपए की फंडिंग की और यहां पर 210 मेगावाट का ये Luhri hydropower project देखने को मिलेगा। Luhri hydropower project कहां पर है, हिमाचल प्रदेश, शिमला, कुल्लू। सिर्फ ये चीज आपको याद रखनी है, ठीक है। गाइस अभी हाल ही में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने matrimonial केसेस, वैवाहिक मामलों के लिए एक गाइडलाइन जारी करी है कि जितने भी वैवाहिक मामले हम लोग को देखने को मिलते हैं, matrimonial केसेस हम लोग को देखने को मिलते हैं, तो उस केसेस को कैसे डील करना है, स्पेशली किस कॉन्टेक्स्ट में, कि आपको पता होगा कि जब हस्बैंड और वाइफ के बीच में केस चल रहा होता है, उस बीच हस्बैंड की ये मॉरल ड्यूटी होती है कि वो अपनी वाइफ के लिए या अपने बच्चों के लिए, वाइफ और बच्चों दोनों के लिए एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ मनी जो है वो प्रोवाइड कराएं, पेमेंट जो है वो करें, राइट, जिससे कि उनका मेंटेनेंस, खर्चा पानी जो है वो अच्छे से चल सके, राइट, अपनी लाइफ वो ठीक तरीके से सस्टेन कर सके उस दौरान। तो एक मॉरल ड्यूटी हम लोग को देखने को मिलती है और इस चीज के बारे में बाकायदा सीआरपीसी, कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर के सेक्शन 125 में मेंशन्ड है, राइट। ये सेम चीज जो पेमेंट दिया जाता है हस्बैंड के द्वारा, एक मैन के द्वारा अपनी वाइफ को और अपने बच्चों के मेंटेनेंस के लिए, तो वो चीज बाकायदा कानून के अंदर हम लोग को देखने को मिलती है। तो अभी हाल ही में इसी चीज पर, इसी सेक्शन 125 सीआरपीसी का जो है उसी के ऊपर एक पिटीशन फाइल हुई। तो उस पिटीशन के दौरान ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट में कुछ गाइडलाइन जारी करी कि आने वाले समय में जितने भी केसेस हम लोग को वैवाहिक मामलों के देखने को मिलते हैं, matrimonial केसेस जो हम लोग को देखने को मिलते हैं, तो उसको किस प्रकार से डील करना है। तो देखो एक एक करके पूरी गाइडलाइंस को का ब्रीफ लेते हैं अपन, राइट। सबसे पहली चीज तो जो भी निर्जन पत्नियां और बच्चे हम लोग को देखने को मिलते हैं, यानी कि जो अब हस्बैंड के साथ उनके घर में नहीं रह रहे हैं, बच्चे अपने फादर के साथ घर में नहीं रह रहे हैं, राइट, तो उस समय उनको मेंटेनेंस के लिए हस्बैंड को खर्चा देना जरूरी होता है। और ये खर्चा देना कब से शुरू हो जाएगा? जब से कोर्ट के अंदर वो केस चालू हो जाता है। जैसे ही पत्नी कोर्ट में वो केस फाइल करती है और तो उसी समय से हम लोग को देखने को मिलता है कि वो अप्लाई हो जाता है, राइट, कि हस्बैंड को अपनी वाइफ को पेमेंट जो है वो करनी पड़ेगी मेंटेनेंस पर्पस के लिए। इसके अलावा अगर वो नहीं करते हैं, उल्लंघन करते हैं उसका, तो फिर क्या होगा? तो उस पर पनिशमेंट होगी। और पनिशमेंट में इवन ये भी हो सकता है कि हस्बैंड की जो प्रॉपर्टी है वो भी कोर्ट अटैच कर सकती है अपने पास, राइट। इसके अलावा अगर हस्बैंड के पास मान लेते हैं कि अगर वो हस्बैंड बोल रहा है कि उसके पास कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, कमाई का कोई उसके पास कोई जरिया नहीं है, फिर उस केस में क्या होगा? तो उस केस में यहां पर यह चीज बताई जा रही है कि अगर वो पर्सन एबल्ड है, राइट, यानी कि उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है और वो एजुकेटेड है, तो फिर कोर्ट जो है उसको अपने जो नैतिक कर्तव्य है, जो उसकी मॉरल ड्यूटीज जो है, उससे उसको मुक्त नहीं कर सकती। फिर कोर्ट तो उसके ऊपर प्रेशर क्रिएट करेगी कि उसको देना है मतलब देना है। तो ये मैंडेटरी है ये वाला क्लॉज, इससे बचा नहीं जा सकता। तो ये पॉइंट टू बी नोटेड, ये चीज याद रखिएगा थोड़ी सी आप लोग। इसके अलावा दोनों वाइफ और हस्बैंड को अपनी एसेट्स और अपनी लायबिलिटीज, यानी कि उनके पास कितनी प्रॉपर्टीज है, राइट, और या फिर उनके पास कितने लोन्स वगैरह हैं, तो पूरी चीज उनको डिस्क्लोज करनी होगी कोर्ट के अंदर। इवन उनको यह भी डिस्क्लोज करना होगा कि कहीं उनका पास्ट में कोई केस वगैरह तो नहीं चल रहा है, तो अपने जितने भी उनके पास के जो केसेस हैं उसके बारे में भी उनको यहां पर डिस्क्लोज करना होगा कोर्ट के अंदर, राइट। तो ये चीज यहां पर बताई गई। इसके अलावा जो खर्चे होते हैं बच्चों के लिए, इवन उनकी एजुकेशन के लिए, उनकी बेसिक नीड के लिए या फिर दूसरी वोकेशनल एक्टिविटीज के लिए, तो ये डिसाइड करेगी कोर्ट कि बच्चों को कितना ये मेंटेनेंस के लिए खर्चा देना है, राइट। और रही बात वाइफ की, तो वाइफ को जो खर्चा प्रोवाइड किया जाएगा वो उस हिसाब से प्रोवाइड किया जाएगा जब हस्बैंड वाइफ को अपने घर में रखते थे, यानी कि जो वाइफ का जो वैवाहिक घर था, matrimonial होम था, तो उसमें जो उनकी लाइफस्टाइल थी, उनका जो लिविंग स्टैंडर्ड था, तो उसी के इक्विवेलेंट ही उनको अमाउंट मिलना चाहिए, राइट। तो ये कुछ गाइडलाइंस इस प्रकार की जारी की गई है। और महिलाओं के लिए ये गाइडलाइंस बहुत ज्यादा जरूरी इसीलिए है क्योंकि आपने देखा होगा अक्सर जब हस्बैंड और वाइफ जब अलग हो जाते हैं तो वाइफ की कंडीशन काफी गंभीर होती है, काफी इवन वो तनाव में भी रहती हैं और बेसहारा कंडीशन उनकी हम लोग को देखने को मिलती है। इवन उनके पास पैसे नहीं होते कि वो अपने बच्चों का भी मेंटेनेंस कर पाए, उनका ध्यान रख पाए, उनको पाल पाए। तो बहुत ही बुरी स्थिति होती है महिलाओं की। तो अब इन इस गाइडलाइंस के बाद एटलीस्ट ये तो श्योरिटी हो गई है कि अब से जितने भी आने वाले समय में मामले हम लोग को देखने को मिलेंगे, चाहे फैमिली कोर्ट में, चाहे मैजिस्ट्रेट या लोअर कोर्ट के अंदर कोई भी मामला आता है इस प्रकार का, तो उस बीच जो जुडिशरी है, जो जजेस हैं, वो इसी गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए जो है वो सेट करेंगे चीजें कि महिलाओं को जो पेमेंट मिलनी चाहिए वो उसी स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग मिलनी चाहिए जो वो अपनी लाइफस्टाइल घर में अपने बिता रही थी, ठीक है। तो ये एक अच्छा टॉपिक था जिसको आप लोग को थोड़ा सा ध्यान में रखना है। इवन जैसे कि कई कबार क्वेश्चंस आ जाते हैं वुमेन से रिलेटेड, राइट, तो उसमें आप ये सब चीजें मेंशन कर सकते हैं कि वुमेन की सिक्योरिटी पर्पस के लिए कि कल को कोई मतलब हस्बैंड और वाइफ के बीच में विवाद होता है तो वुमेन सिक्योर्ड रहे, तो उसके लिए अच्छी गाइडलाइंस अभी at present honourable supreme court ने जारी करी है। तो ये कुछ चीजें हैं जो कि आपके मेंस में हेल्प करेगी और even prelims point of view से भी थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है। अब बताया जा रहा है कि Kerala ने भी डिसाइड कर लिया है कि वो CBI से जनरल कंसेंट विड्रॉ कर लेगी। तो ये डिसीजन Kerala का आ चुका है। इससे पहले भी जनरल कंसेंट के बारे में अपन ने डिस्कस किया था, आपको याद आ रहा होगा 25 और 26 अक्टूबर, ये एक सिंगल ही लेक्चर था 25 और 26 अक्टूबर का, तो इसमें मैंने कवर कराया था। आपको सिंपली 25 और 26 अक्टूबर लिखना है यूट्यूब के सर्च कॉलम पे, उसके आगे आपको मेरा नाम लिखना है कमलाक्ष। तो जो भी सर्च लिस्ट में सबसे पहला वीडियो आएगा वो ये 25 और 26 अक्टूबर वाला वीडियो आएगा। इस वीडियो को जरूर देख लेना, इसमें CBI के अंदर जो जनरल कंसेंट जो हम लोग बोलते हैं वो क्या होता है वो मैंने डिटेल में आप लोगों को एक्सप्लेन किया हुआ है, तो इसको जरूर देख लीजिएगा। अब जनरल कंसेंट विड्रॉ करने का मतलब इन, इन सिंपल लैंग्वेज में आपको अभी समझा देता हूं, हालांकि डिटेल में आप जरूर देखिएगा कि ये है कि अब से CBI को कुछ भी इंक्वायरी करनी है किसी भी तरीके की तो उसको Kerala सरकार से पहले परमिशन लेनी होगी, तभी जाकर वो इंक्वायरी वहां पर कंडक्ट कर पाएगी, राइट। और इस जैसे कि वेस्ट बंगाल, आंध्र प्रदेश, राजस्थान और महाराष्ट्र ने भी इसी प्रकार का मूव लिया था, CBI से जनरल कंसेंट को विड्रॉ कर दिया था। पिछली बार जब अपन ने डिस्कस किया था तो महाराष्ट्र की news थी कि महाराष्ट्र ने भी रिसेंट पास्ट में ही CBI का जनरल कंसेंट विड्रॉ कर लिया था, तो अब ये Kerala हम लोग को देखने को मिल रही है। तो CBI से related repeated topics, repeated news देखने को मिल रही है, तो एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से CBI को जरूर आप प्रिपेयर करिए। लक्ष्मीकांत इंडियन पॉलिटी में CBI का एक चैप्टर आपको मिल जाएगा, उस चैप्टर को जरूर आज ही पूरा एक बार पढ़ लेना, राइट। तो ये थी पूरी news इससे रिलेटेड।
अब बात करेंगे डेटा Maturity Assessment Framework के बारे में, DMAF के बारे में। इसको ministry of housing and urban affairs, आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। सिंपल भाषा में समझते हैं ये है क्या, तो सिर्फ आपको यह पता होना चाहिए कि ये बेटर डेटा मैनेजमेंट के लिए एक फ्रेमवर्क हम लोग को देखने को मिल रहा है। हम लोग स्मार्ट सिटी मिशन के ऊपर काम कर रहे हैं, स्मार्ट सिटीज बनाई जा रही हैं, तो हम लोग को फोकस ये भी करना है कि जो स्मार्ट सिटी जिस प्रकार से तैयार हो रही हैं, तो बेटर एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, बेटर सिटीजन सपोर्ट के लिए, यानी कि जो सिटीजन्स को हम लोग सर्विस प्रोवाइड करा रहे हैं, तो वेरियस हम लोग चीजें कंडक्ट कर रहे हैं, तो उन पूरी चीजों का एक प्रॉपर डेटा होना चाहिए और उस डेटा का प्रॉपर मैनेजमेंट होना चाहिए। तो उसी डेटा का मैनेजमेंट यही है डेटा Maturity Assessment Framework. जितने भी डेटा होंगे उसका ये मूल्यांकन करेगी, ये फ्रेमवर्क इवैल्यूएशन करेगा और एक बेटर कल्चर ऑफ डेटा को क्रिएट किया जाएगा हमारी कंट्री के अंदर, राइट, जिससे कि हर प्रकार के डेटा, चाहे वो गवर्नमेंट पॉलिसी से रिलेटेड हो, गवर्नेंस स्ट्रक्चर से रिलेटेड हो, राइट, कैपेसिटी बिल्डिंग से रिलेटेड हो, जितने भी स्टेक होल्डर्स या शेयर होल्डर्स जो भी लोग इन्वॉल्व है स्मार्ट सिटी मिशन में, तो उनका जो डेटा हो, उनकी पूरी प्रॉपर डिटेलिंग हो, तो वो पूरी की पूरी चीजें जो है वो एक जगह पर हम लोग इकट्ठा करके उसको मतलब सेव करेंगे और सिक्योर करेंगे, राइट, जिससे कि कल को अगर कुछ इश्यूज आते हैं या कल को कोई भी प्रॉब्लम अगर आती है तो उस डेटा का उपयोग करते हुए हम लोग उस इशू को टैकल कर सकें, सॉल्व कर सकें, राइट। तो ये वाली चीज है सिंपल सी, जिसका एक जनरल बस आपको आइडिया होना चाहिए, राइट। Nurturing Neighbourhoods Challenge अभी हाल ही में ये लॉन्च किया गया है union housing and urban affair ministry के द्वारा। यहां पर ये जो चैलेंज जो हम लोग को नजर आ रहा है ना इसके नाम से Nurturing Neighbourhood Challenge, तो ये चैलेंज जो है वो सिटीज के लिए हम लोग को देखने को मिल रहा है कि सिटीज को इस, इस प्रकार से डेवलप करना है कि वहां पर जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है यंग चिल्ड्रन की, छोटे बच्चों की, केयर गिवर्स की और फैमिलीज की, उसको इंप्रूव किया जा सके नए नए इनिशिएटिव्स के थ्रू, नई नई पॉलिसीज वगैरह के थ्रू, राइट। तो इस चीज का ये एक चैलेंज है कि सिटी के अंदर लोगों की लाइफ जो है उसकी क्वालिटी को इंप्रूव करना है, राइट। और ये 100 स्मार्ट सिटीज के लिए अभी ओपन किया गया है, जिन सिटीज के अंदर पॉपुलेशन 5 लाख या उससे ज्यादा की हम लोग को देखने को मिल रही है, और राज्यों की और यूनियन टेरिटरी की कैपिटल्स के लिए ये चीज ओपन हुई है, ये इनिशिएटिव हम लोग को ओपन नजर आ रहा है, देखने को मिल रहा है। तो याद रखना सिंपल सी चीज की Nurturing Neighbourhoods Challenge जो है वो सिटीज के लिए कि सिटीज के अंदर बच्चों की, जो छोटे बच्चे हैं उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ जो है उसको इंप्रूव करना है, राइट। और साथ ही साथ केयर गिवर्स और फैमिलीज की क्वालिटी ऑफ लाइफ को इंप्रूव करने को लेकर ये इनिशिएटिव एक, एक जिसको लॉन्च किया गया है union housing and urban affairs ministry के द्वारा। सिंपल सी चीज है, याद रखिएगा। अब यूएसए के उस रवैये की बात करेंगे जो कि हाल ही में हम लोग को देखने को मिला है, जिसके कारण आने वाले समय में स्थिति बहुत ही ज्यादा गंभीर हो सकती है। आज की डेट में पूरे दुनिया भर का एफर्ट, पूरे दुनिया भर का प्रयास हम लोग को देखने को मिल रहा है कि climate change जो है, जलवायु परिवर्तन जो है, और उससे लड़ने के लिए बहुत प्रयास किए जा रहे हैं, राइट। अलग-अलग इनिशिएटिव्स लाए जा रहे हैं, अलग-अलग टेक्नोलॉजीज लाई जा रही है, कोशिश किया जा रहा है कि कम से कम कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन हो। अब इस बीच अगर एक सुपर पावर, इतनी बड़ी कंट्री यूएसए, अगर ये पीछे हट जाती है इस डील से, जो कि इसने फॉर्मली अनाउंस कर दिया है कि अब ये इस डील का हिस्सा नहीं है, तो स्थिति काफी गंभीर आने वाले समय में हम लोग को देखने को मिल सकती है। तो इस टॉपिक से रिलेटेड आपको एक understanding prelims point of view से भी अच्छी होनी चाहिए और मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से। प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से पेरिस एग्रीमेंट के बारे में कुछ डेटा मैं आपको बताऊंगा, वो आप थोड़ा सा याद रखना। और मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ये अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि सुपर पावर यूएसए जब इसने इस डील से एग्जिट कर लिया है, अब ये climate change यानी कि पेरिस एग्रीमेंट, जिसको पेरिस अकॉर्ड के नाम से भी हम लोग जानते हैं, अब जब यूएसए पेरिस अकॉर्ड का हिस्सा नहीं है तो उसको फॉलो करते हुए काफी सारी कंट्रीज भी इस एग्रीमेंट से पीछे हट जाएंगी। तो यूएसए इस एग्रीमेंट से एग्जिट कर गया है, मतलब कि अब ये पेरिस एग्रीमेंट डील के अंदर जो टारगेट्स हैं, जो कहा गया था कि सभी कंट्रीज इन टारगेट्स को फॉलो करेंगी, जिस जो भी इनिशिएटिव्स लाए गए थे उसको फॉलो करने के लिए कहा गया था, अब यूएसए उनको फॉलो नहीं करेगी। तो मैं आपको एक जनरल ओवरव्यू देता हूं पेरिस एग्रीमेंट के बारे में, जिससे कि आपको पता लग जाए कि पेरिस एग्रीमेंट में क्या था। तो जब भी आप पेरिस एग्रीमेंट सुनो, एग्जामिनेशन में पेरिस एग्रीमेंट आए, आपके दिमाग में तुरंत आना चाहिए climate change. पेरिस एग्रीमेंट में फोकस किया गया था कि हम लोग को पूरे दुनिया भर में से दो डिग्री सेल्सियस जो टेम्परेचर जो इंक्रीज हो रहा है उसको घटाना है, फिर फर्दर डेढ़ डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर को डिक्रीज करना है। क्योंकि देखो आज की रेट में कार्बन डाइऑक्साइड के एमिशन के चलते टेम्परेचर लेवल इंक्रीज होता जा रहा है और टेम्परेचर लेवल इंक्रीज होने के काफी ज्यादा नुकसान है। जैसे कि जब टेम्परेचर लेवल इंक्रीज होता है तब ग्लेशियर जो है हमारे मेल्ट हो रहे हैं, जो ग्लेशियर्स हम लोग को देखने को नहीं मिलते वो मेल्ट हो रहे हैं। उन ग्लेशियर्स के मेल्ट होने के कारण सी लेवल जो है वो राइज हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। अब जब ग्लेशियर मेल्ट होंगे, सी लेवल इंक्रीज होगा, राइज होगा, तो काफी सारे छोटे-छोटे आइलैंड्स जो है वो पानी के नीचे चले जाएंगे। आइलैंड्स का पानी के नीचे जाने का मतलब आप समझ रहे हो, काफी सारी जगह जहां पर लोग रहते हैं वो पानी के नीचे जाएंगे, नहीं लाइफ खतरे में पड़ जाएगी, लाइफ, राइट। और साथ ही साथ जैसे जैसे टेम्परेचर लेवल इंक्रीज होता है, हमारे यहाँ की काफी सारी प्रजातियां जो हैं वो भी मर रही हैं, क्योंकि प्रजातियों के लिए, स्पीसीज के लिए टेम्परेचर एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जहां पर भी उनका टेम्परेचर लेवल में हल्का फुल्का भी डिस्टर्बेंस आता है तो उनकी एक्टिविटीज में डिस्टर्बेंस होने लगता है। इवन टेम्परेचर लेवल इंक्रीज होने के कारण, climate change के कारण काफी सारी, अ, जो स्पीसीज हैं प्लांट्स और एनिमल्स की, फ्लोरा और फौना की, वो ऑलरेडी लुप्त हो चुकी हैं। तो आप समझ रहे हो कितना खतरनाक है ये टेम्परेचर लेवल का इंक्रीज होना, जिसको डिक्रीज करने के लिए, जिसको कंट्रोल करने के लिए पेरिस एग्रीमेंट के तहत 189 कंट्रीज, या फिर आप मोटे-मोटे तौर पर कह सकते हो कि 200 से, अ, 200 के आसपास कंट्रीज ये सब साथ में आई और साथ में मिलकर इन्होंने फोकस किया कि जो ये पेरिस एग्रीमेंट के अंदर जो टारगेट्स हैं, जो कॉमन टारगेट्स अपने सेटअप किए कि ग्लोबल टेम्परेचर को इंक्रीज होने से रोकना है, दो डिग्री सेल्सियस से नीचे लेकर आना है और फिर फर्दर डेढ़ डिग्री सेल्सियस तक लेकर जाना है नीचे, राइट। तो ये जो टारगेट सेट किया, अब इस टारगेट को सेट करने के लिए जब टारगेट सेट किया होगा तो ऑब्वियस ही बात है कि अलग-अलग कंट्रीज को काफी सारे चीजों को फॉलो करना होता है, जैसे कि सोलर एनर्जी का उपयोग करें, राइट, कम से कम पोल्यूशन जो है वो एमिट हो, कम से कम कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन हो, तो इसको लेकर काफी सारे इनिशिएटिव जो है वो सभी कंट्रीज अपना रही हैं, राइट। अब जब यूएसए इस चीज से जब बाहर निकलेगा, और ऑलरेडी आप जानते हैं कि यूएसए के अंदर काफी सारी इंडस्ट्रीज है, काफी ज्यादा मात्रा में यूएसए के अंदर से हम लोग को पोल्यूशन देखने को मिलता है, और जब यूएसए इस डील से पीछे हट जाएगा तो दूसरी कंट्री भी तो यही बोलेंगी ना कि हम क्यों फिर कंट्रोल करें, हम क्यों अपना पैसा खर्च करें, इन्वेस्टमेंट करें climate change को कंट्रोल करने के लिए, जब यूएसए खुद नहीं कर रहा। तो इसको देखते हुए काफी सारी कंट्री निकल जाएंगी। आप समझ रहे हो गंभीरता आने वाले समय में कितनी ज्यादा हो सकती है अगर यूएसए के इस कदम के बाद अब, क्योंकि ये जो यूएसए का कदम है ये बहुत ही गलत है और ये बिल्कुल आप मेंस में एज इट इज लिखेंगे जो मैंने आपको बताया कि यूएसए ने जो ये किया है बहुत गलत किया है, आने वाले समय में स्थिति काफी ज्यादा खराब हो सकती है इस कारण। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक इससे रिलेटेड। आपको प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से ये जानना है 2015 का पेरिस एग्रीमेंट जिसमें 189 कंट्रीज ने इस डील को साइन किया था, 2015 का ये एग्रीमेंट था, टारगेट्स मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए हैं। इसके अलावा यहां पर हर एक कंट्री ने वचन लिया था, प्लेज किया था कि वो टारगेट एक्शन प्लान्स को इंप्लीमेंट करेंगी, और अब यूएसए से एग्जिट हो गया है फॉर्मली। और इस एग्रीमेंट के अंदर आर्टिकल 28 है, वो ये कहता है कि कोई भी कंट्री जो है वो एक नोटिस देकर एग्जिट कर सकती है सिंपली इस डील से। और एक सिर्फ सिंपल से एक कंडीशन थी कि 2015 में जब ये पेरिस एग्रीमेंट लागू हुआ था तो उसके तीन सालों तक कंट्री एग्जिट नहीं करेगी, तीन सालों के बाद वो एक नोटिस देकर एग्जिट कर सकती है। तो यूएसए ने इस चीज को एग्जिट कर दिया है, तो काफी गलत कदम यूएसए की तरफ से। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक। TRP जिसको टेलीविजन रेटिंग एजेंसी कहा जाता है, तो अभी कुछ दिनों पहले अपन ने डिस्कस भी किया था 13 अक्टूबर 2020 को 10 मिनट 8 सेकंड पर आप जाएंगे लेक्चर के अंदर यूट्यूब में, तो वहां पर आपको TRP का पूरा टॉपिक मिल जाएगा। डिटेल में मैंने आपको एक्सप्लेन किया है कि ये टेलीविजन रेटिंग एजेंसी क्या होती है। उस समय हमने डिस्कस किया था कि मुंबई पुलिस इन्वेस्टिगेट कर रही थी, मामला सामने आया था कि कुछ कंपनीज हैं, टेलीविजन चैनल्स कुछ हैं जो कि TRP के साथ छेड़खानी कर रहे हैं, राइट। तो इसको रोकने के लिए जो है वो पुलिस इन्वेस्टिगेशन कंडक्ट की गई। तो ये बहुत सारी चीजें सामने नजर आई हम लोग को इस प्रकार की कि TRP के साथ छेड़खानी हो रही है। तो डिटेल में मैंने आपको TRP क्या होता है और बार्क क्या होता है, इन दोनों चीजों को डिटेल में आपको एक्सप्लेन किया हुआ है। मैं चाहूंगा कि आप 13 अक्टूबर 2020 के लेक्चर को रेफर करें यूट्यूब में, वहां पर आपको ये टॉपिक जो है वो मिल जाएगा 10 मिनट 8 सेकंड पर, राइट। अच्छा, अभी एक इंपॉर्टेंट चीज है जो कि प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है। क्वेश्चन ये बनेगा, शशि शेखर वेम्पति कमेटी जो है वो किससे एसोसिएटेड या फिर वेम्पति कमेटी किससे एसोसिएटेड है। तो आपको पता होना चाहिए कि TRP norms को रिव्यू करने को लेकर ये कमेटी अभी एस्टैब्लिश की गई है इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री के द्वारा। चार मेंबर की कमेटी है जिसको हेड करेंगे वेम्पति, जो कि सीईओ है प्रसार भारती के। ये रिव्यू करेंगे TRP की पूरी Guidelines को और रिकमेंड करेंगे बेटरमेंट की, जिसके चलते TRP के साथ छेड़खानी ना हो। तो सिंपल सी चीज ये याद रखना। और बाकी TRP क्या होता है इससे रिलेटेड पूरे कॉन्सेप्ट्स मैंने क्लियर कराए, जरूर जाकर देख लीजिएगा। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक इससे रिलेटेड। सो गाइस, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो Governor होते हैं, राज्यपाल जो होते हैं, उनके पास कुछ स्पेशल पावर्स होती हैं। जैसे कि जो दोषी होते हैं, जो जेल में सजा काट रहे होते हैं, उनकी ये सजा को कम कर सकते हैं, उनकी सजा को ये माफ कर सकते हैं, और भी इनके पास काफी सारी पावर देखने को मिलती है। और prelims, prelims point of view से याद रखना है आप लोगों को कि आर्टिकल 161 जो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का है वो स्पेशल पावर्स प्रोवाइड कराता है Governor को, राइट। और अभी आर्टिकल 161 की चर्चा हम लोग क्यों कर रहे हैं, क्योंकि जो ये Governor की जो पावर है पार्डन की, जिसके तहत ये जो दोषी जो है उसकी क्षमा, उसको क्षमा कर देते हैं, यानी कि उसका जो उसको, उसका जो फर्दर जो पनिशमेंट का जो उसका पीरियड है उसको खत्म कर दिया जाता है, राइट, Governor के द्वारा। तो अभी ऐसे ही हुआ था, एक एजी पेरीवेलन, एजी पेरीवेलन 1991 में जो Rajiv गांधी हत्याकांड हुआ था, आप लोग सभी लोग जानते हैं इसके बारे में। तो उस हत्याकांड में एक दोषी है हम लोग को, आरोपी जो है ये हम लोग को देखने को मिला था, एजी पेरीवेलन, और ये अभी जेल की सजा काट रहा है। 2015 में इसने तमिलनाडु Governor को अपील करी थी कि इसको सजा से मुक्त किया जाए, माफ की जाए इसकी सजा, राइट। और वो अपील जो है वो रखी हुई थी Governor के पास। फिर तीन सालों के बाद ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने 2018 में बोला Governor से कि वो इस पर डिसीजन ले, फैसला लें, इस पर इसकी जो रिक्वेस्ट आई है उस पर फैसला लिया जाए, राइट। अब जब Governor फैसला लेने के ऊपर काम कर रहे हैं तो उस बीच मल्टी डिसिप्लिनरी मॉनिटरिंग एजेंसी जो इन्वेस्टिगेट कर रही है ये पूरे मामले को, 1991 के Rajiv गांधी हत्याकांड के पीछे जो बड़ी साजिश है, तो उस पूरे मामले को ये इन्वेस्टिगेट कर रही है। तो ये जो एजेंसी है ये तमिलनाडु Governor को रोक रही है उनकी पावर एक्सरसाइज करने के लिए, यानी कि Governor के ऊपर थोड़ा प्रेशर क्रिएट किया जा रहा है जिससे कि Governor अपनी ये पावर जो है वो इस्तेमाल ना कर सके, राइट। तो उसी बीच ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट सामने आई और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि Governor की पावर्स को एंजॉय करने से रोका नहीं जा सकता। मल्टी डिसिप्लिनरी मॉनिटरिंग एजेंसी जो है इसको डायरेक्टली कहा कि आप Governor को नहीं रोकेंगे उनकी पावर को एंजॉय करने से या एक्सरसाइज करने से, राइट। तो ये चीज हम लोग को यहां पर देखने को मिली। इसका मतलब कि अभी Governor डिसीजन लेंगे कि ये जो दोषी है जो Rajiv गांधी हत्याकांड में देखने को मिला है, तो क्या इसको बरी किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। बट हालांकि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये चीज क्लियर कर दी है कि गवर्नर जो है वो इसको बरी नहीं करने वाले। गवर्नर ने इसकी जो पिटीशन थी, जो एप्लीकेशन आई थी, इसकी अपील जो आई थी, उसको खारिज कर दिया है, रिजेक्ट कर दिया है, राइट, कि गवर्नर इस डिसीजन पर नहीं आने वाले। हालांकि ये चीज कही है, बट हाँ ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने क्लियरली कहा है कि कोई भी एजेंसी, कोई भी बॉडी गवर्नर को उसकी पावर को एंजॉय करने से, एक्सरसाइज करने से नहीं रोकेगी, राइट। तो ये चीज आपको याद होनी चाहिए और प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से आर्टिकल 161 के बारे में आपको पता होना चाहिए। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि आर्टिकल 161 में गवर्नर जो है वो किसी को जो मौत की सजा सुनाई जाती है ना, किसी को डेथ सेंटेंस किसी को सुनाया जाता है, तो उसको माफ नहीं कर सकते। मौत की सजा को माफ करने का पूरा जो पावर है वो ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास है, ना कि गवर्नर के पास। इवन जो कोर्ट मार्शल जो हम लोग को देखने को मिलिट्री के केस, आर्मी के केसेस जो होते हैं, कोर्ट मार्शल के जो हम लोग को देखने को मिलते हैं, कोर्ट मार्शल के केसेस को भी डील करने की पावर गवर्नर के पास नहीं है, सिर्फ ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास है। तो ये एक छोटी सी चीज याद रखिएगा। बाकी लक्ष्मीकांत की जो बुक है आपकी इंडियन पॉलिटी, उस बुक से आज ही आर्टिकल 161 आप पढ़ेंगे, ये आपका होमवर्क है। यहां पर बात करेंगे Leishmania donovani के बारे में। तो अभी सीएसआईआर सीडीआरआई साइंटिस्ट ने जीता है एक अवार्ड, जिसके तहत Leishmania donovani से बचने के लिए इन्होंने कुछ टैक्टिक्स, सर्वाइवल टैक्टिक्स जो है वो डिफाइन करी है और उसके पीछे काम किया है। अब ये Leishmania donovani होता क्या है, इस चीज को समझते हैं। तो ये एक प्रोटोजोअन पैरासाइट है जो कि इन्फेक्ट करती है मैक्रोफेग्स को, जो कि एक कॉजेटिव एजेंट है वेसेरल लैशमेनियासिस का, यानी कि काला अजर का। आप जानते हैं काला अजर के कारण बिहार के अंदर सबसे ज्यादा लोगों की मौत हुई है। अभी रिसेंट पास्ट में 2019 की अगर हम लोग बात करें तो 2416 लोगों की मौत हुई है 2019 में, और अभी तक 2020 तक, मतलब अगर 2020 के ईयर की बात करें जनवरी 2020 से, तो अभी अगस्त तक की अगर आंकड़ों की देखें तो 1047 लोगों की मौत हुई है बिहार के अंदर। तो सबसे ज्यादा मौतें काला अजर के कारण बिहार में होती हैं। और ये जो मैं आपको आंकड़े बता रहा हूं ना, ये national vector borne disease control programme के डेटा का आंकड़ा मैं आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूं। इसके अलावा झारखंड के अंदर भी काफी सारे लोगों की मौत होती है, फिर उत्तर प्रदेश, फिर वेस्ट बंगाल। तो ये बेसिकली चार स्टेट्स आपको पता होना चाहिए, बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल। यहां पर काफी ज्यादा लोगों की मृत्यु, डेथ जो है वो काला अजर के कारण होती है। आपके लिए एक टास्क है, नीचे कमेंट बॉक्स पर आप लिखकर बताएंगे कि काला अजर डिजीज का क्या कारण है, और पूरी डिटेल में आप काला अजर डिजीज के बारे में जरूर मेंशन कीजिएगा, राइट, क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे रिलेटेड मैं पहले भी आप लोग को कवर करा चुका हूं, पढ़ा चुका हूं। तो इन्होंने अभी जिन साइंटिस्ट को ये अवार्ड मिला है, इन्होंने तरीका निकाला है कि कैसे इस काला अजर को रोका जा सकता है, कैसे बचा जा सकता है इस पर्टिकुलर बीमारी से, राइट। तो ये वाली चीज बस आपको सिंपल सी पता होनी चाहिए। और ये इन्फेक्ट मोनोन्यूक्लियर फेगोसाइट सिस्टम के ऊपर करता है, जो कि जिसके अंदर इंक्लूडिंग हमारा लीवर होता है, बोन मैरो होता है, तो यहां पर ये अफेक्ट करता है, राइट।
हाल ही में गाइस हमारी कंट्री के अंदर कुछ तितलियां, बटरफ्लाई की स्पीसीज जो है, जो कि काफी रेयर हम लोग को देखने को मिलती, काफी दुर्लभ प्रजातियां हैं ये, तो ये देखने को मिली है। तो इन स्पीसीज के बारे में आपको पता होना चाहिए, स्पेशली इनका नाम और कुछ इनकी बेसिक डिटेल्स, राइट। तो एक एक करके देखते हैं कुछ बटरफ्लाई की स्पीसीज का नाम। तो सबसे पहली चीज तो striated five ring, striated five ring, तो ये बटरफ्लाई का नाम है। ये बटरफ्लाई Kerala में देखी गई थी 2015 और 16 में, लगभग 100 सालों के बाद। इसके अलावा नीलगिरी प्लेन एस 130 सालों के बाद ये रीडिस्कवर की गई थी बटरफ्लाई एंथुजियास्ट के द्वारा, यानी कि जो लोग बटरफ्लाईज वगैरह की खोज करते हैं। इसके अलावा marbled map butterfly, marbled map butterfly ये पहली बार विशाखापट्टनम में देखी गई थी और इसको हमारा जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है उसके शेड्यूल सेकंड के अंदर इसको प्रोटेक्शन हासिल है। आप मुझे बताएंगे नीचे कमेंट बॉक्स पर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट किस साल में हम लोग को देखने को मिलता है, कौन से ईयर का ये प्रोटेक्शन एक्ट है, राइट। और इसके अलावा ये वाली जो मार्बलेड मैप बटरफ्लाई जो है ये सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, झारखंड, भूटान और म्यांमार में हम लोग को ये बटरफ्लाई देखने को मिलती है। इसके अलावा मालाबार बैंडेड पीकॉक, ये बटरफ्लाई साउथ इंडिया की एंडेमिक है, यानी कि वहीं पर ही ये पाई जाती है। और ट्री निम्स की अगर हम लोग बात करें, एक बड़ी व्हाइट कलर की बटरफ्लाई है, राइट, जिसमें काले काले ब्लैक कलर के बड़े बड़े धब्बे हम लोग को नजर आते हैं। इसके अलावा रिसेंटली ब्रांडेड रॉयल, ये भी एक बटरफ्लाई स्पीसीज का नाम है, ये रेयरली इंडिया में देखी जाती है और ये नीलगिरीज के अंदर 130 सालों के गैप के बाद देखने को मिली है। इसके अलावा ब्लू मोरॉन, ये जो बटरफ्लाई है ये वेस्टर्न घाट्स में हम लोग को देखने को मिलती है, रहती है और ये पटना वगैरह में नजर आती है जनरली। और ये ब्लैक कलर की बटरफ्लाई है, इसके जो विंग है, इसके जो पंख है, ये वेलवेट टाइप के हम लोग को नजर आते हैं। और इसके अलावा स्पॉटेड एंजल बटरफ्लाई, ये छत्तीसगढ़ के रिजर्व फॉरेस्ट पे, फॉरेस्ट के अंदर पाई जाती है, देखने को मिलती है। लिलियक सिल्वर लाइन, ये जो बटरफ्लाई है ये इकलौती ब्रीडिंग पॉपुलेशन है बेंगलुरु के अंदर और अभी पहली बार राजस्थान के अरावली रेंज में ये देखी गई है। तो ये कुछ बटरफ्लाई स्पीसीज के नाम हैं जिनके बारे में एक आपको आइडिया होना चाहिए, जो कि इस साल हम लोग को देखने को मिले हैं कई बार। अब गाइस चर्चा करेंगे स्मॉग के बारे में। स्मॉग टॉपिक को पहले भी अपन कई बार कवर कर चुके हैं। अभी दिल्ली में स्मॉग की स्थिति काफी ज्यादा हम लोग को देखने को मिल रही है। इसके पीछे का कारण है कि दिल्ली में पॉल्यूशन जो है वो काफी ज्यादा बढ़ गया है। पिछले साल के मुकाबले अक्टूबर में पॉल्यूशन लेवल जो है दिल्ली के अंदर वो काफी ज्यादा है इस साल। स्मॉग की स्पेसिफिकली हम लोग बात करें तो स्मॉग हार्मफुल मिक्सचर है फॉग का, डस्ट का, एयर पॉल्यूटेंट्स का।
तीन चीज आपको याद रखनी है। स्मॉग कैसे बनता है? जब फॉग होती है, प्लस डस्ट धूल होती है, प्लस एयर पॉल्यूटेंट्स होते हैं, यानी कि पॉल्यूशन जब ज्यादा होता है। साथ ही साथ जब सनलाइट के साथ ये कंबाइन होता है, यानी कि जब मिक्स होती है ये पूरी चीज सनलाइट के साथ, तब हम लोग को देखने को मिलता है कि ग्राउंड पे नीचे स्तर पर, धरती जहां पर हम लोग रह रहे हैं, राइट, उसी जगह पर, उसी एरिया पर एक ओजोन का लेयर जो है वो बनने लगता है। हालांकि आपने ओजोन की लेयर के बारे में सुना होगा कि हमारी जो धरती है उसके ऊपर हम लोग को एटमॉस्फेयर में, हायर एटमॉस्फेयर में ओजोन की लेयर देखने को मिलती है। और आप लोग ये भी अच्छे से जानते हैं कि ओजोन की लेयर हमें जो हार्मफुल रेज जो होती है, हार्मफुल किरणें जो होती हैं सूर्य से जो आती हैं, उससे हमें प्रोटेक्ट करके रखती हैं। बट जब ये ओजोन ग्राउंड लेवल पर जब बन जाता है ना, जहां पर हम लोग रहते हैं, तो उस जगह पर जब ये ओजोन बनता है तो ये हेल्थ के लिए काफी ज्यादा नुकसानदायक होता है। तो ये वाला भी एक पॉइंट आप थोड़ा सा ध्यान में रखना। इसके अलावा स्मॉग जो टर्म है ना, ये पहली बार 1905 जुलाई में लाया गया था डॉक्टर हेनरी एंटोनियो डेस वॉइक्स के द्वारा। तो ये चीज आपको याद रखनी है थोड़ी सी, राइट। 1905 में ये टर्म जो है वो लाया गया था। कभी-कभी स्टेट civil services में ऐसे भी क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। और उस समय, हालांकि ये चीज इंपॉर्टेंट नहीं है जो मैं बताने जा रहा हूं, उस समय लंदन के अंदर इस प्रकार की स्थिति आ गई थी कि एकदम पोल्यूशन काफी ज्यादा हो गया था और स्मॉग जैसी स्थिति डेवलप हुई थी। तब उस समय इन्होंने फॉग के साथ स्मोक को मिलाकर ये स्मॉग टर्म जो है वो दिया था। इसके अलावा स्मोक कैसे बनती है? जब कोयला जलता है, जब स्लैश एंड बर्न हम लोग को क्रॉप्स का देखने को मिलता है, यानी कि स्टबल बर्निंग जब होती है, जो कि जनरली इस समय पर, इस पीरियड पर, अक्टूबर November के पीरियड पर आ, हरियाणा, पंजाब, दिल्ली के आसपास के क्षेत्र, तो यहां पर हम लोग को नजर आती है, राइट। इसके अलावा जो ऑटोमोबाइल, जो गाड़ियां वगैरह होती हैं, उससे जो पोल्यूटेंट्स निकलता है, जो इंडस्ट्रियल प्लांट्स वगैरह जो हम लोग को देखने को मिलते हैं, राइट, वहां से निकलता है, फैक्ट्रीज वगैरह से, फायरवर्क से निकलता है, जो फटाके वगैरह फोड़ते हैं हम लोग, पेंट से भी ये जो है वो स्मॉग बनता है। तो ये सब चीजें हैं जिसके बारे में एक आपको जनरल आइडिया होना चाहिए। अच्छा, इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट चीज, स्मॉग के कित, कितने प्रकार होते हैं? दो प्रकार होते हैं स्मॉग के। एक होता है सल्फरस स्मॉग, जिसको लंदन स्मॉग के नाम से भी जाना जाता है। अब सल्फरस स्मॉग, ये जो नाम है इसमें सल्फर छुपा हुआ है, तो सल्फर ऑक्साइड जब ज्यादा होती है और सल्फर ऑक्साइड से मिलकर जो स्मॉग जो क्रिएट होता है उसको सल्फरस स्मॉग कहते हैं। दूसरा होता है फोटोकेमिकल स्मॉग। इस फोटोकेमिकल में देखो फोटो शब्द है, फोटो किस लिए उपयोग में लिया जाता है? लाइट के, लाइट जब भी, भी होती है ना, लाइट, फोटो का मतलब क्या होता है? लाइट, किरण। तो जो फोटोकेमिकल की यहां पर बात हो रही है, इसका मतलब जब सनलाइट रिएक्ट करती है नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स के साथ और एटलीस्ट एक वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड के साथ एटमॉस्फेयर के अंदर, तब उस समय फोटोकेमिकल स्मॉग जो है वो बनता है। तो ये दो प्रकार होते हैं स्मॉग के, ये भी आपको पता होना चाहिए। और लोकल वेदर में इसका क्या रोल हम लोग को देखने को मिलता है, तो देखो लोकल वेदर के कारण भी स्मॉग का डेवलपमेंट होता है, फॉर्मेशन होता है। जैसे कि टेम्परेचर, सनशाइन, क्योंकि मैंने आपको बताया कि सनलाइट जब रिएक्ट करती है, राइट, जब हम लोग को देखने को मिलता है तब उस समय भी स्मॉग का फॉर्मेशन होता है, तो सनलाइट भी इसमें एक important factor, important role play करती है। इसके अलावा जब काम विंड होती है, यानी कि जब हवा जब तेज चल नहीं रही होती तब उस समय भी स्मॉग डेवलप होता है, क्योंकि जब हवा तेज चलती है तो अपने साथ पॉल्यूटेंट्स वगैरह को लेकर चली जाती है, तो स्मॉग वगैरह का फॉर्मेशन जो है वो इतना ज्यादा नहीं रहता। बट अगर काम हवा है, यानी कि जब ठहरी हुई हवा है, तब उस समय हम लोग को देखने को मिलता है कि स्मॉग बन सकता है, इसका फॉर्मेशन हो सकता है, राइट। इसके अलावा हेल्थ के ऊपर ये कैसे इंपैक्ट क्रिएट करता है, तो सांस लेने में परेशानी होती है, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम होती है, मतलब कार्डियक प्रॉब्लम भी होती है, हार्ट अटैक आने के चांसेस भी होते हैं, राइट। तो ये चीज है। इसके अलावा इम्यून सिस्टम को डैमेज कर देती है हमारे ये, राइट, स्मॉग वगैरह, क्योंकि इसमें पॉल्यूटेंट्स होता है वो ये, और ये पॉल्यूटेंट्स जो हमारी बॉडी के अंदर जाते हैं तो हमारी बॉडी को खराब करते हैं, राइट, हमारी बॉडी की हेल्थ के लिए काफी ज्यादा हानिकारक होते हैं। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट चीज जो कि आपसे इस तरीके से भी पूछी जा सकती है कि विटामिन डी का जो प्रोडक्शन है उसके पीछे कौन सी चीज रिस्पॉन्सिबल होती है विटामिन डी के प्रोडक्शन के पीछे। तो अगर ऑप्शन में अल्ट्रावायलेट रेडिएशन लिखा होगा ना, तो आप अपने ऑप्शन को वाले को टिक कीजिएगा, क्योंकि अल्ट्रावायलेट रेडिएशन जो है वो विटामिन डी के प्रोडक्शन के लिए काफी ज्यादा हम लोग को देखने को मिलती है, हेल्पफुल रहती है, यानी कि उसी के कारण विटामिन डी प्रोड्यूस होती है। बट स्मॉग क्या करती है, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन को डिक्रीज कर देती है। इसका मतलब क्या हुआ कि विटामिन डी का प्रोडक्शन जो होगा वो काफी कम हम लोग को देखने को मिलेगा। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है, स्पेशली विटामिन डी वाला अगर क्लॉज आप मेंस में लिख देते हैं या विटामिन डी के बारे में ये वाली चीज अगर आपको पता है, जो कि क्या पता इस पूरे टॉपिक में से civil services आपसे कुछ ना पूछे, सिर्फ ये वाली चीज पूछ ले कि विटामिन डी के प्रोडक्शन के पीछे कौन रिस्पॉन्सिबल है, तो यूवी रेडिएशन थोड़ा सा ये भी आप याद रखिएगा। तो इस प्रकार से आपको तैयारी करनी है। अब बात हो रही है Bio-decomposer technique के बारे में। तो जो चीफ मिनिस्टर है दिल्ली के अरविंद केजरीवाल जी, इन्होंने कहा है कि ये जो Bio-decomposer technique है ये बहुत ही सक्सेसफुल तरीके से स्टबल को मैन्योर में कन्वर्ट कर रही है, राइट। जो स्टबल बर्निंग के जो हम लोग केसेस देखते हैं ना, उसको रोकने के लिए एक अच्छी टेक्निक लाई गई है। इस Bio-decomposer technique के बारे में मैंने आप लोग को डिटेल में 10 और 11 अक्टूबर को कवर कराया हुआ है। आपको सिंपली यूट्यूब में एक साथ लिखना है 10 एंड 11 अक्टूबर, क्योंकि ये एक ही वीडियो में कवर किया गया था। तो इस वीडियो के 31 मिनट 50 सेकंड पर आपको ये टॉपिक मिल जाएगा। इस टॉपिक को जरूर जाकर देखिएगा। आपको Bio-decomposer technique क्या होती है उसके बारे में मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है। अभी दिल्ली सरकार कोशिश कर रही है कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के पास इस पूरे टेक्निक को पेश करेगी, जिससे कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर दे, जिससे कि दूसरी स्टेट्स है वहां पर भी स्टबल को मैन्योर में कन्वर्ट करने का काम किया जा सके इस टेक्निक के थ्रू। तो काफी शानदार टेक्निक, काफी सक्सेसफुल टेक्निक ये बताई जा रही है और इससे काफी ज्यादा फायदा होगा। जो स्टबल बर्निंग जो हम लोग को देखने को मिलती है, जिसके कारण से पोल्यूशन लेवल राइज हो जाता है, उसको रोकने में हम लोग सक्सेस हासिल कर पाएंगे, राइट। तो ये एक चीज है जिसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए।
और गाइज आज के लिए सिर्फ अपने इतने ही टॉपिक्स थे, और मैंने आपको अगर जितने भी टॉपिक्स पढ़ाए आपको अच्छे लगे हैं तो लाइक जरूर हिट कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा, और अगर आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। एंड अभी जाना नहीं है, मैं आपको कुछ जनरल स्टडीज के टॉपिक्स एज अ होमवर्क दे रहा हूं। पहला टॉपिक है आर्टिकल 161 को आपको डिटेल में पढ़ना है लक्ष्मीकांत से। दूसरा है काला अजर, इस टॉपिक के बारे में आप अच्छे से पढ़िएगा। इसके अलावा आज सैटरडे है, कल संडे है, तो आज और कल ये दो दिन जो है आपके, ये एक तो ऐसे के हैं, आज और कल में आपको ऐसे लिखना है 1000 से 1200 वर्ड्स में। ऐसे का जो टाइटल है वो है innovation is the key determinant of economic growth and social welfare. नव प्रवर्तन आर्थिक समृद्धि और सामाजिक कल्याण का अपरिहार्य निर्धारक है। तो ये आपके ऐसे का टाइटल है जिसको आपको लिखना है, और ऐसे लिखने के बाद आप पोस्ट कर सकते हैं इस ऐसे को यहां पर फ्यूचर ऑफिसर्स अंडरस्कोर CSE, ये टेलीग्राम का एक ग्रुप है। एक्चुअली ये ग्रुप आप कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, आप सिर्फ टेलीग्राम पर current affairs by Kamlaksh Jha लिखेंगे तो आपको एक चैनल मिल जाएगा अपना। उस चैनल पे आप आइएगा, उस चैनल के डिस्कशन ग्रुप में आप जाएंगे तो आपको ये ग्रुप जो है वो मिल जाएगा, या फिर आप मुझसे मांग लीजिएगा, मैं आपको, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन पर इस ग्रुप की लिंक भी है, आप उस लिंक पर क्लिक करके ले सकते हैं, इस ग्रुप में एंटर हो सकते हैं। इस ग्रुप में काफी सारे civil services की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स मौजूद हैं जो कि ग्रुप स्टडी करते हैं। वहां पर वो अपना डेली के जो मैं क्वेश्चंस प्रोवाइड कराता हूं, अपने आंसर्स को पोस्ट करते हैं, दूसरे स्टूडेंट्स उनके आंसर को रिव्यू करते हैं। तो इस प्रकार की एक हेल्दी प्रैक्टिस यहाँ पर चलती है। तो यहाँ पर आप ऐसे पोस्ट कीजिएगा लिखने के बाद, और इससे आप अपनी प्रैक्टिस भी काफी अच्छी कर सकते हैं इस तरीके से ग्रुप में ज्वाइन होकर। और कल संडे का दिन है, कल के दिन आपको एक सिंगल लेक्चर प्रोवाइड किया जाता है जिसमें पिछले हफ्ते का पूरा कंपाइलेशन होता है, यानी कि पिछले हफ्ते जितने भी टॉपिक्स, जितनी भी news, जितने भी लेक्चर्स अपन ने कवर किए हैं वो सिंगल वीडियो में आपको दे दिए जाते हैं, जिससे कि आप उसको 2x की स्पीड में रिवाइज कर लें। या फिर आप जब अगर पेड पैकेज के अंदर मौजूद है तो आपको वीकली कंपाइलेशन दिया जाता है पीडीएफ का, यानी कि एक सिंगल पीडीएफ जिसमें पूरे हफ्ते की पीडीएफ जो है वो कंपाइल करके आपको प्रोवाइड की जाती है, जिससे कि आप वीकली अपना रिवीजन करें, राइट। और तो ये था बस आज के लिए इतना ही। और अगर आप फेसबुक पर हैं तो आप मेरे नाम को सर्च करके मुझे ऐड भी कर सकते हैं। और अगर आपको मंथली पीडीएफ पैकेज चाहिए तो उसके बारे में मैंने आपको स्टार्टिंग में ऑलरेडी बता ही दिया है, आप स्टार्टिंग का लेक्चर रेफर कर सकते हैं, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन पर पूरी चीजें मौजूद है जिसमें आपको पता लग जाएगा कि ये पीडीएफ पैकेज आप कैसे हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस एनसीईआरटी का पेड पैकेज अभी चल रहा है और मैं हाईली रिकमेंड करता हूं आप उसको जरूर ज्वाइन कीजिएगा। Self study cum test series program है वो वो काफी अच्छा प्रोग्राम है। इससे आपकी तैयारी जो है वो टारगेटेड तरीके से चलेगी। और यहां पर मैं डेली टारगेट्स आपको देता हूं, उन टारगेट्स को आप अचीव करते हो, यानी कि कंप्लीट करने के बाद आपको टेस्ट दिया जाता है, जिससे कि आप चेक करते हो कि आपने जो पढ़ा है तो वो क्या आप एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हो कि नहीं पढ़ रहे हो, क्योंकि जो मैं क्वेश्चंस आपको डिजाइन करके देता हूं वो civil services पैटर्न के ऊपर बेस्ड ये क्वेश्चंस मैं आपको प्रोवाइड करके देता हूं यहाँ पर, ठीक है। तो आप जरूर ज्वाइन कीजिएगा, हाईली रिकमेंड। उसके बारे में भी नीचे डिस्क्रिप्शन पर एक अलग से वीडियो मैंने बना के रखा हुआ है, आप वीडियो को देख सकते हैं। और जनवरी से लेकर जुलाई 2020 की अगर आपको पूरी मैगजीन चाहिए 7 महीने की, तो उस मैगजीन की जो कॉस्ट है वो Minimum 300 rupees per month उसकी कॉस्ट है पूरे, यानी कि 7 महीने की मैगजीन की। तो उसके बारे में भी नीचे डिस्क्रिप्शन पर एक वीडियो है, वो आप वीडियो को देखकर वो मैगजीन अगर आपको परचेज करनी है तो आप ले सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग मिलेंगे मंडे को, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.